विकसित भारत बाय 2047। हमारे देश ने एक नया प्रण लिया है कि हम डेवलप्ड नेशन बन जाएंगे बाय 2047। मगर जब मैंने ये सोचा कि हम विकसित भारत बन तो जाएंगे, मगर डेवलप्ड नेशन तो हमें आज भी एक विकसित देश ही मानता है। इनफैक्ट वो तो हमें प्रेशराइज करता है कि हम भी अपने आप को विकसित देश माने। मगर क्या आप ये बात जानते हो, being a developing country we get so much benefits with respect to so much taxation, जिस कारण से हम आज डेवलप्ड कंट्री का टैग नहीं अपनाते हैं और अपने आप को एज अ डेवलपिंग नेशन रखते हैं हर प्लेटफॉर्म पे। अगर आपने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की न्यूज़ को फॉलो किया है तो आप ये बात बहुत अच्छे से जानते होंगे। जब भी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में पीस क्लॉज की बात की जाती है, जहाँ पे हम कहते हैं कि हमें हमारे लोगों को फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है, इसीलिए हमें पब्लिक स्टॉक होल्डिंग रखने का मौका दिया जाए और परमिशन दी जाए। वहीं डेवलप्ड नेशन ये कहता है कि क्योंकि अब ये देश विकसित हो चुका है तो अब इसे इस स्टॉक होल्डिंग की कोई ज़रूरत नहीं है। ये तो सिर्फ मैंने एक एग्जाम्पल दिया, ऐसे मल्टीपल इश्यूज हमारे और डेवलप्ड नेशन के बीच में चल रहे हैं। तो हमें ये देखना होगा कि कैसे हम 2047 तक एक विकसित भारत बन के उभरते हैं। The opportunities are immense in front of India, the whole world will be ours अगर हम ठीक तरीके से आगे बढ़ें। और जैसा कि हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं, सबका साथ सबका विकास, और अब तो सबका विश्वास भी है। तो अगर 140 करोड़ कदम एक साथ आगे बढ़ेंगे तो हम इस पूरी दुनिया को जीत लेंगे। इसी बात से आज के सेशन को शुरू करते हैं। हमारे इस बजट का विजन दिया गया है prosperous Bharat in harmony with nature, modern infrastructure and opportunities for all. सोच के देखो कि अगर आपसे बजट पे या इकोनॉमिक सर्वे पे कोई क्वेश्चन पूछना हुआ तो क्या वो ये नहीं चाहेंगे कि विकसित भारत 2047 का हमने क्या विजन हमारे सामने रखा है, इसमें हमने कौन-कौन से की पॉइंट्स को इंक्लूड किया है, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर। आप में से कौन नहीं जानता कि आज की सरकार हमारे देश में इंडिपेंडेंस से लेकर आज तक जो इंफ्रास्ट्रक्चर में काम नहीं हुआ वो 2014 के बाद under the prime minister Narendra Modi government हुआ है। तो यहाँ पे हम हार्मनी की भी बात कर रहे हैं, विथ नेचर, मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर की भी बात कर रहे हैं और अपॉर्चुनिटीज़ फॉर ऑल की भी बात कर रहे हैं। और यहीं से निकल के आता है हमारा एक inclusive development mantra, that is सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास। यहाँ पे हमें एक ट्रिनिटी दिखाने की कोशिश की गई है जो कि बैकिंग की जा रही है सबका प्रयास। यहाँ पे डेमोग्राफी, जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं, जब भी हम डेमोग्राफिक डिविडेंड के बारे में पढ़ते हैं, डेमोग्राफिक डिविडेंड का मतलब ये वो डेमोग्राफी है जो देश को आगे ले जाएगी। 15 से 64 एज अलग हो सकती है, कहीं पे 18 टू 64, 70, डजेंट मैटर। What matter is कि आप ये समझते हो कि डेमोग्राफी भारत के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, और क्योंकि यंगर एज पॉपुलेशन में हमारे देश का कोई तोड़ नहीं है, इसीलिए कहा जाता है कि हम पूरी दुनिया को जीत सकते हैं, बस शर्त है कि हम सही दिशा में आगे बढ़ें। साथ ही डेमोक्रेसी, अब हम चाइना तो है नहीं कि एक कम्युनिस्ट सोसाइटी है हमारे यहाँ, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है हमारे यहाँ, हम एक डेमोक्रेसी हैं, right. In our country our people have all the rights, have all the freedom to speak. We have article 19 freedom of speech and expression, and we know how to live in so much diversity. तो यही वो ट्रिनिटी है जिसको बैकिंग मिली है सबके प्रयास से। अगर हम सब प्रयास करेंगे तो हम एक डेवलप्ड भारत की तरफ उभर पाएंगे। तो ये सिर्फ बोलने की बात नहीं थी, डेमोग्राफी, डेमोक्रेसी और डाइवर्सिटी, इसे अगर आप अपने आंसर्स में यूज़ करोगे तो आपसे ज़्यादा अच्छा एग्जामिनर को लगेगा। चलिए चलते हैं आगे। इसके बाद में दोस्तों अगर हम आगे चलें नेक्स्ट फेज़ ऑफ अमृत काल पे, तो हम बात करेंगे इंक्लूसिव डेवलपमेंट की, जहाँ पे हाउसिंग की बात करेंगे। हाउसिंग की बात हो और प्रधानमंत्री आवास योजना का नाम ना आए, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। हमने अभी तक 3 करोड़ घर बनाने का टारगेट अचीव कर लिया है। ये जो प्रधानमंत्री आवास योजना है ना, ऐसे प्रोजेक्ट्स को एक विकसित देश भी इम्प्लीमेंट करने के पहले 100 बार सोचता है, और भारत जैसे डेवलपिंग स्टेट ने उसे अचीव कर लिया। ये एक ऐसा रिमार्केबल एग्जाम्पल है पूरे वर्ल्ड के सामने जो भारत की इकोनॉमिक स्ट्रेंथ को और गवर्नेंस की स्ट्रेंथ को दर्शाता है। शायद आप लोगों को पता ना हो, प्रधानमंत्री आवास योजना को हमारे फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर जी ने मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पे अपलोड किया है। And not only him, The country wherever he goes, all those respect this particular type of initiatives taken by India. और आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। For the next five years we have again taken additional two crore to build additional two crore houses. साथ ही हमने यहाँ पे मिडिल क्लास स्कीम, इसका मतलब ये है कि या तो अपना घर बना लो या अपना घर खरीद लो, ठीक है। ये आपसे माइट बी पॉसिबल थोड़ा सा ट्विस्ट करके पूछ लिया जाए कि बनाने के लिए ही पैसा दिया जा रहा है क्या, या खरीदने के लिए ही पैसा दिया जा रहा है क्या, इस तरीके से, ठीक है। फिर बात करते हैं टूरिज्म की। देखो हर चीज़ ना कनेक्टेड होती है। अब ऐसा आप साइलोज में बैठ के थोड़ी पढ़ाई करते हो यूपीएससी की। अब आप में से किसको नहीं पता मालदीव्स के बारे में? आप में से किसको नहीं पता मालदीव से लक्षद्वीप के बारे में? ज्योग्राफी की मैपिंग के क्वेश्चन आपको आने चाहिए, लक्षद्वीप, मालदीव्स। आप में से किसको नहीं पता कि मालदीव्स का टूरिज्म सेक्टर सिर्फ लक्षद्वीप की एक विजिट से हमारे प्रधानमंत्री जी के हिल गया, बिना उनके कुछ बोले। अगर वो कुछ बोल देते तो तो शायद मालदीव्स को हम लोग पानी में डुबा देते, हमारी जनता, आई मीन टू से। यहाँ पे जो टूरिज्म सेक्टर है वो एक बहुत प्रोमिनेंट इकोनॉमी बूस्ट करने का इनिशिएटिव हो सकता है। इनफैक्ट आपने देखा होगा हमारी जो गवर्नमेंट है जो यूनाइटेड नेशन के अंदर सिटीज़ नेटवर्क को डेवलप कर रही है, जो flagship blue flag certificate, blue flag certificate beaches बना रही है, मासिव लेवल पे हम लोग टूरिस्ट सेक्टर्स को डेवलप कर रहे हैं, हम लोग रिलीजियस टूरिस्ट सेक्टर्स को डेवलप कर रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं हम हम क्यों कर रहे हैं ऐसा? क्योंकि हमको टूरिज्म को बूस्टअप करना है। साथ ही साथ यहाँ पे टूरिस्ट सेंटर बनाने के लिए हम स्टेट्स को भी एनकरेज कर रहे हैं। आपको क्या लगता है ये जो स्वच्छ भारत मिशन है इससे टूरिज्म पे इम्पैक्ट नहीं आएगा? सोच के देखो, आज अगर पूरा भारत हमारे प्यारे इंदौर जैसा हो जाए, जो स्वच्छता सर्वेक्षण में छठी बार पहले स्थान पे आया है, तो पूरे विश्व में जो भारत की एक इमेज है कि यहाँ पे गंदी गंदी चीज़ें रहती हैं, सब गंदा रहता है, कचरा कूड़ा पड़ा रहता है, वो पूरी इमेज टर्न अराउंड होने में कितना टाइम लगेगा? और अगर वो इमेज टर्न अराउंड हो जाएगी तो उससे टूरिज्म पे कितना इम्पैक्ट पड़ेगा, सोच के देखो। तो यहाँ पे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ डेवलप होंगी, एंटरप्रेन्योरशिप, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मेंशन करनी पड़ेंगी। साइलोज में आंसर नहीं लिखे जाते हैं।
फिर जी ट्वेंटी मीटिंग सिक्सटी प्लेस पे हमारे यहाँ पे हुई। क्यों हुई? आपने कभी सोचा? जी ट्वेंटी मीटिंग एक जगह भी बैठा के कर सकते थे उन लोगों को, क्यों हमने खर्चा करा? आपने शायद ऑब्जर्व ना किया हो, ये चीज़ें ऑब्जर्व किया करो। हम लोग उन लोगों को बस में बैठा के, फ्लाइट्स में बैठा के, एक स्टेट से दूसरी स्टेट, दूसरी स्टेट से तीसरी स्टेट, ऐसे सिक्सटी प्लेसेस पे हम लोगों ने उन लोगों को ठहराया, उनकी पूरी व्यवस्था करी। क्यों करा? ताकि वो हमारी डाइवर्सिटी को देख पाएँ। तो आज जब इतने बड़े पैमाने पे हमने हमारे पूरे देश का प्रचार किया, अपनी संस्कृति को उनके सामने ला के रख दिया, तो इससे भारत में टूरिज्म बट ऑब्वियसली बढ़ेगा, राइट। साथ ही जैसे कि आप लोग जानते हो फिफ्टी इयर्स का long term interest free loan हमारी सेंटर ने स्टेट को दिया। क्यों दिया? अरे भैया कैपिटल इन्वेस्टमेंट करो, डेवलप करो, ठीक है। आज हम पोर्ट कनेक्टिविटी के प्रोजेक्ट्स को लॉन्च कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? अब ये आपको थोड़ी बताएंगे कि यहाँ पे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। आपको पता या नहीं, ये एक बहुत कंट्रोवर्शियल मुद्दा है। हमारे अंडमान एंड निकोबार रीजन को डेवलप करने के लिए हम बहुत सा डिफॉरेस्टेशन उस एरिया में कर रहे हैं, बट क्योंकि वो स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट रीजन है कि वहाँ पे हम चाइना को बीट अप करने के लिए इसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है। हम optical fibre network connectivity Andaman and Nicobar island में दे रहे हैं। जब हम वहाँ पे कनेक्टिविटी दे देंगे, आज क्यों नहीं जाते हो आप वहाँ पे या वहाँ के सेक्लूडेड एरियाज में? क्योंकि वहाँ पे कनेक्टिविटी नहीं है। कनेक्टिविटी नहीं है और मुझे मेरा ऑफिस करना है तो मैं कैसे करूँगा वहाँ पे बैठ के? अगर वो चीज़ अवेलेबल हो गई, इंटरनेट है, वाईफाई है, सब चीज़ें, टूरिज्म अपने आप डेवलप हो जाएगा, सारी अमेनिटीज़ अपने आप डेवलप हो जाएंगी, इंक्लूडिंग लक्षद्वीप। इस तरीके से आपको अपने आंसर्स को लिखना पड़ेगा, ठीक है। Next topic, agriculture and food processing. बड़ा ही सिंपल सा टॉपिक है। अब ये क्या ही बताएगा हमको इसमें? हमको वैसे तो ये देखो कम से कम पाँच घंटे का हमको एग्रीकल्चर में चीज़ें बता सकता था, बट इसने बड़ी स्पेसिफिक चीज़ें बताई है। जैसे सरकार जो है वो प्राइवेट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट को पोस्ट हार्वेस्ट एक्टिविटीज़ में प्रमोट कर रही है। पोस्ट हार्वेस्ट मतलब समझे आप, ये फूड प्रोसेसिंग के पे ले गया हमको। फिर नैनो डायअमोनियम फॉस्फेट के एप्लीकेशन पे हर एग्रो क्लाइमेटिक जोन में हमारी सरकार का फोकस रहेगा। अब ये क्या है नैनो डायअमोनियम फॉस्फेट? आप में से किसने फर्टिलाइजर टॉपिक को अभी तक नहीं पढ़ा इकोनॉमी में? आप में से किसने अभी तक न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी स्कीम को नहीं पढ़ा? आप में से किसको ये बात नहीं पता है कि फर्टिलाइज़र पे हम लोग कितनी ज़्यादा सब्सिडी देते हैं? आप में से किसने अभी तक यूरिया सब्सिडी के बारे में नहीं पढ़ा? ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं। आप में से किसने अभी तक नैनो यूरिया के बारे में नहीं पढ़ा जो लिक्विड फॉर्म में आता है?
क्या यूसेज है उसका? उसका यूसेज है कि टारगेट पे जहाँ उसको ज़रूरत है, जिस प्लांट को जहाँ पे यूरिया की, वहाँ पे ही हम सिर्फ उसको दें और मिनिमम क्वांटिटी में दें, क्योंकि हमारे यहाँ पे यूरिया बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, राइट, जो कि बहुत हानिकारक है। अब आप में से किसको नहीं पता कि फर्टिलाइज़र में जो N is to P is to K का रेशियो होता है आइडियल, वो कितना होना चाहिए? ज़रा चैट सेक्शन में मुझे बताओ सारे लोग। ये बेसिक सी चीज़ें हैं, आपको बजट पढ़ते ही ये जो स्टैटिक पोर्शन है ये दिमाग में तुरंत आना चाहिए। ये कोई आपको आके बताएगा नहीं कि आप ये सोचो। तो दोस्तों अभी आपकी जिम्मेदारी है कि फर्टिलाइज़र टॉपिक को जैसा मैं बता रहा हूँ आप उस तरीके से कंप्लीट करोगे, ठीक है। जैसे आइडियल रेशियो क्या है, करेंटली हम कितना यूज़ कर रहे हैं, ये नॉन यूरिया की जो वैरायटीज़ होती हैं उसके क्या रेट हैं with respect to आम यूरिया। आपको ये भी पता करना है कौन सी स्टेट में सबसे ज़्यादा यूसेज, कौन सी स्टेट में सबसे कम यूसेज। आपको ये भी पता करना है कि डाई अमोनियम फॉस्फेट में जो मेजॉरिटी रॉ मटेरियल होता है उस पर हम इंपोर्ट डिपेंडेंट हैं। फिर ये जो फर्टिलाइज़र सब्सिडी होती है ये क्या होती है, और सिर्फ यही नहीं, इसे कैलकुलेट कैसे किया जाता है। तो यूरिया के केस में क्योंकि बहुत सारे घपले चल रहे हैं, इसको बिल्कुल ढंग से पढ़ना। नॉन यूरिया के केस में ज़्यादा टफ है नहीं, तो पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। साथ ही इसका हिस्टोरिकल इवोल्यूशन कैसे हुआ और जितनी भी चीज़ें हैं ये आपको एकदम सटीक तरीके से पढ़ना है। और जैसा कि हम हर नेशन हर चीज़ में वन नेशन वन फर्टिलाइज़र का काम कर रहे हैं, वन नेशन वन इलेक्शन, हर चीज़ ये आपको करके जाना है। नीम यूटेड कोटेड यूरिया हो, है ना, या फिर बहुत ही रिसेंट में प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र, है ना, हम लोग जहाँ पे बायो फर्टिलाइज़र के बारे में पढ़ रहे हैं, पीएम प्रणाम, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। अभी आपकी जिम्मेदारी है। इसके बाद में अगर हम ऑयल सीड्स की बात करें तो आत्मनिर्भर ऑयल सीड्स अभियान स्ट्रेटजी, इसको भी फॉर्मुलेट किया जाएगा टू अचीव आत्मनिर्भरता फॉर ऑयल सीड्स। यहाँ पे हम में से हर कोई ये बात जानता है कि ऑयल सीड्स के लिए हम लोग डिपेंडेंट हैं। बीइंग एन एग्रीकल्चरिस्ट इकोनॉमी, देखो मुद्दा क्यों है ये, बीइंग एन एग्रीकल्चरिस्ट इकोनॉमी हम डिपेंडेंट हैं इसके लिए, कितनी शर्म की बात है। मगर ऐसा होता क्यों है, हमारे किसान क्यों इसमें इंटरेस्टेड नहीं है? क्योंकि हमारी जो सरकार है वो एमएसपी देती है। अब उस एमएसपी के लिए किसान ये देखता है कि मुझे किसमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है, तो वो उसी क्रॉप को उगाने लग जाता है, वीट, राइस एक्सेट्रा। तो ऑयल सीड्स पे हम पूरी तरीके से डिपेंडेंट हैं। अब आप में से मुझे ये बताओ कोई कि इस चीज़ से निपटने के लिए हमारी गवर्नमेंट ने रिसेंट में एक बहुत बड़ा स्टेप लिया था।
तो आप लोग चैट सेक्शन में बताना, मैं टेलीग्राम पे उस टॉपिक का वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा, उसे जाके देखना। मगर पहले आप लोग जवाब दो, मैं देखता हूँ कि पता है या नहीं। साथ ही डेयरी डेवलपमेंट का कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम हमने फॉर्मुलेट किया, पीएम मत्स्य संपदा योजना, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब आप बोलोगे पीएम मत्स्य संपदा योजना, ये तो बड़ी आसान सी बात है, हर कोई जानता है कि एक्वाकल्चर की प्रोडक्टिविटी मतलब मछली पालन जो है उसकी प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना है, एक्सपोर्ट हमें डबल करना है और यहाँ से एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट हो जाएंगी, है ना। पचपन लाख एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जनरेट करने का हमने ऑब्जेक्टिव लिया है। पांच इंटीग्रेटेड एक्वा पार्क भी बनेंगे, बिल्कुल वैसे जैसे मेगा फूड पार्क होते हैं ना, वैसे एक्वा पार्क बना देंगे मछली पालन के लिए। ये तो आम बात हो गई। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? बहुत अच्छा सवाल है। इसका मतलब ये है कि आप डब्ल्यू टी ओ की जो रूलिंग्स होती हैं उनको आप ढंग से पढ़ ही नहीं रहे हो, क्योंकि अगर आपने डब्ल्यू टी ओ की रूलिंग्स पढ़ी होती तो आपको ये पता होता कि अनाज के बाद में जहाँ पे हम फूड सिक्योरिटी में पढ़ते हैं फूड ग्रेन, दूसरा जो सबसे बड़ा मुद्दा आज चल रहा है वो फिशरीज़ का है। और अगर आपको अब ये याद आया तो आपको आई यू यू ये भी याद आ जाना चाहिए। ये सारे टॉपिक्स इंटरलिंक्ड हैं। तो देखो एक बार मैं जल्दी से आप लोगों को दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आए कि आपको करना क्या है, है ना। डब्ल्यू टी ओ के तो बेसिक्स हो गए। चलो चलो चलो, ये ग्रीन एम्बर ये सब तो पता ही है आप लोगों को, है ना। हाँ, अब देखो यहाँ पे फिशरीज सब्सिडीज़ को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है क्योंकि ओवर फिशिंग एनकरेज होती है, ये पूरा मुद्दा चल रहा था। यहाँ पे मुद्दा आ जाता है I U U, illegal unreported unregulated fishing का, ठीक है। यहाँ से 2022 में एक बहुत बड़ा अग्रीमेंट हुआ था फिशरीज पे, बहुत बड़ा, जहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज़ और लीस्ट डेवलप कंट्रीज़ ने बोला था कि हम ट्रांजिशन करेंगे इस अग्रीमेंट के अंतर्गत और जो ये बड़े-बड़े फिशिंग वेसल्स होते हैं इनको सब्सिडीज़ देना बंद करेंगे, ये जो इलीगल फिशिंग कर रहे हैं इस पे पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाएंगे और हम बेसिकली सस्टेनेबल मैनर में ये चीज़ें करने की कोशिश करेंगे। अब ये चीज़ें अगर आपको पता हैं तभी आप इसका फुल यूटिलाइजेशन कर पाओगे इन चीज़ों का, ठीक है, वरना तो ये सिर्फ एक न्यूज़ और एक लाइन बन के रह जाएगी। फिर देखो बड़ी आसान सी बात है, एलोकेशन जो है ब्लू रिवोल्यूशन के लिए वो बढ़ गया है। PM formalisation of micro food processing enterprises scheme, इसका एलोकेशन बढ़ गया है, है ना। ये तो फिगर्स है बस, इसमें मैं क्या बताऊंगा। अनएम्प्लॉयमेंट रेट कम हो गया है, current account deficit as percentage of GDP declining, ठीक है, ये बढ़ता उतरता रहता है, कोई इसमें कोई वो नहीं है, है ना। हम जानते हैं फ्यूल के प्राइसेस पे मेजरली डिपेंड करता है। Gross non performing asset as percentage of gross advances, ये बहुत अच्छी बात है, ये डिक्रीज हो रहा है।
खैर यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताऊँ या नहीं, मैं सोच रहा हूँ, बता देता हूँ, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, आप विश्वास नहीं मानोगे, विश्वास क्या मतलब मानना तो पड़ेगा, यहाँ पे 11.2% था, ठीक है, एनपीए, यहाँ पे 3.2% हो गया। अगर मैं आपको इसका एब्सोल्यूट फिगर बताऊंगा ना तो, तो आप चौंक ही जाओगे, मगर आप ये भी समझ लो कि जो चीज़ 12% थी उसको 3% पे ले आए, ये सीधे तौर पे मूर्ख बनाने वाली बात है। इतना एनपीए कम कर ही नहीं सकते। पता है आपको ये जो एनपीए कम हुआ है कैसे हुआ है? बहुत अलग-अलग तरीकों से जो एनपीए की डेफिनेशन है उसको ट्विस्ट कर दिया जाता है और कुछ अकाउंट को एनपीए होने से बचा लिया जाता है। ये शायद आपको पता ना हो, प्रैक्टिसेस होती हैं बैंक में, ये न्यूज़पेपर में भी कई बार आता है। जैसे कि ये एक अकाउंट है, इसमें एक रुपये का दस रुपये का ट्रांजेक्शन कर दिया तो वो एनपीए से बाहर हो गया, समझ रहे हो, जो उसकी डेफिनेशन है तीन महीने तक कोई इंटरेस्ट कोई प्रिंसिपल ना आना। ऐसी चीज़ों के थ्रू अकाउंट्स को एनपीए होने से बचाया जाता है, रिकैपिटलाइजेशन के थ्रू। मल्टीपल चीज़ें हैं जिस कारण से बैलेंस शीट जो है बैंक की वो सही की गई और ये उसी का नतीजा है, वरना हमारी बैंक की हालत आज भी उतनी ही ख़राब है। मगर क्योंकि हमारी बैंक लेंड नहीं कर पा रही थी ड्यू टू वेरियस प्रोविजन, जैसे प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो मेंटेन करना एक्सेट्रा, इसलिए इस एनपीए को इतना घटा दिया गया। मगर ये कोई बहुत अपलॉडिंग चीज़ नहीं है, ये नहीं करना चाहिए, जो रियल चीज़ है वो सामने रहना चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं, ये इंपॉर्टेंट नहीं था, ये भूल जाना, ठीक है। Rising volume of digital transaction, ये बहुत अच्छी बात है। Digital transaction consistently, volume consistently, ठीक है, बढ़ रहे हैं, है ना, लगातार बढ़ रहे हैं, अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, बहुत बढ़िया। Average monthly gross GST collection हम लगातार पढ़ रहे हैं, लगातार हम लोग पढ़ रहे हैं, एक लाख करोड़ के ऊपर जा रहा है, बहुत बढ़िया। हेडलाइन इन्फ्लेशन में गिरावट आना बेकार की चीज़ है, कोई मतलब नहीं पढ़ के। टैक्सेशन रिफॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा। जब मैं इस चीज़ को पढ़ रहा था तो मुझे तो एक थॉट आया कि ये जो अभी किया है ये पहले ही कर देते, मतलब ये सरकार भी जो है वो अभी तक बैठ के कर क्या रही थी। क्योंकि जब मैंने प्रधानमंत्री जी का भाषण सुना तो उन्होंने कहा कि उन्होंने पिछली सरकार को दोष दिया कि ये लोग इस चीज़ पर आइडल बैठे हुए थे, कॉमन सिटीज़न को बहुत समस्याओं से गुजरना पड़ रहा था, उन पे ऐसी बहुत सारे टैक्स के नोटिसेस थे जो उनको डर का माहौल पैदा करते थे। अरे तो आप भी तो इतने साल थे, पहले ही हटा देते इन चीज़ों को। मतलब मुझे ऐसा लगा, आपको मैं समझाता हूँ फिर बताना मुझे कि आपको क्या लगा। डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन जो है वो तीन गुना से ज़्यादा हो गया है लास्ट टेन ईयर्स में, अपलॉडिंग चीज़ है, बहुत बढ़िया। जो नंबर ऑफ रिटर्न फाइलर्स हैं वो ढाई गुना बढ़ गए, अगेन टैक्स बेस बढ़ा है, बहुत बढ़िया।
फास्टर रिफंड आए, क्योंकि average processing time of return जो है वो पहले 93 डेज होता था, अब वो 10 दिन। डिजिटाइजेशन एग्जाम्पल है ये, डिजिटाइजेशन, गुड गवर्नेंस, रिफंड करने का टाइम कम हुआ, गुड गवर्नेंस, ठीक है, ज़्यादा इफिशिएंट हमारे सरकारी विभाग होते जा रहे हैं, ठीक है। टैक्स बॉयंसी बढ़ रही है। टैक्स बॉयंसी क्या होती है, जरा चैट सेक्शन में बताना, एकदम कॉमन टर्म है, साल भर पढ़ते हैं हम इस चीज़ को। Logistic cost, price of GST के कारण भी ये सब हम पढ़ चुके हैं, है ना, इसको वापस नहीं लूँगा मैं, बट येस जो चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था पहले वो बता देता हूँ। हमारे देश में बहुत सारे आउटस्टैंडिंग डायरेक्ट टैक्स डिमांड थी। इसका मतलब ये है कि जैसे आप पे कुछ पच्चीस हज़ार रुपये की टैक्स लाइबिलिटी सरकार ने डाल रखी है और ये चली आ रही है 1960, 1970 से, किसी पे दस हज़ार की टैक्स लाइबिलिटी चली आ रही है, वो भर नहीं रहे, सरकार बोल रही भरो। तो यहाँ पे हो क्या रहा था, एक डर का माहौल था। सरकार ने सोचा यार दस हज़ार पच्चीस हज़ार का क्या करना है, हटाओ इन सबको, और उन्होंने मासिव लेवल पे इस चीज़ को हटा दिया। एक करोड़ से ज़्यादा टैक्स पेयर को इससे फ़ायदा हुआ। तो अब क्या होगा, ये फालतू की हेडक सरकार की गई है ना, दस दस हज़ार पच्चीस पच्चीस हज़ार, और जो टैक्स पेयर है, क्योंकि जो भी रहा होगा कि टैक्स पेयर से कोई गलती हुई होगी या सरकार से कुछ गलती हुई होगी, बाकी ये हो सकता है कि इन लोगों में कई लोग ऐसे हों जो वाकई में बच गए हों, जिनको भरना था मगर बाकी ठीक है, सरकार का काम तो ईज आउट हुआ ना। साथ ही फेसलेस ट्रांजैक्शन स्कीम हमारी सरकार ने लॉन्च करी है ना, अब कोई घपला करप्शन कुछ नहीं पर्टिकुलर इस चीज़ में। और भी कुछ टैक्स रिफॉर्म हमारी सरकार लेके आई, जैसे रेट्रोस्पेक्टिव टैक्सेशन को हमारी सरकार ने पूरी तरीके से नकार दिया है, वोडाफोन का हमने केस पढ़ा था, ठीक है। जीएसटी को लेकर एक बहुत पॉजिटिव सेंटिमेंट है। जैसे अगर हम देखें सर्वे के हिसाब से 94% इंडस्ट्री लीडर्स जो हैं वो ट्रांजिशन टू जीएसटी पॉजिटिव को मानते हैं। साथ ही 80% रिस्पोंडेंट से जब पूछा गया तो जीएसटी उनका ये कहना था कि सप्लाई चेन को ऑप्टिमाइज करने में मदद कर रहा है हमारी, ठीक है। इंपोर्ट रिलीज टाइम 2019 से देखें तो 47% इनलैंड कंटेनर डिपो पे कम हुआ है, air cargo complex sea port पे इतना इतना कम हुआ है। समझते हो ना क्या होता है, एक शिप आई, यहाँ पे रुकी, सामान उतरा, फिर से गई, ठीक है। इसके बाद में जैसा कि आप जानते हो हमारी सरकार ने जो टैक्स बेनिफिट्स हैं स्टार्टअप्स और इन्वेस्टमेंट को जो किए जाते हैं हमारे सॉवरिन वेल्थ फंड या पेंशन फंड के द्वारा, सॉवरिन मतलब देश, ठीक है, देश के द्वारा जो इन्वेस्टमेंट किए जाते हैं उसमें टैक्स एग्जम्पशन दिया है, ठीक है। Certain tax benefits to startups and investments made by sovereign wealth fund, pension fund. साथ ही टैक्स एग्जम्पशन दिया है आईएफएससी यूनिट्स को। IFSC, GIFT City, Gujarat, we treat them as a foreign territory, याद आ गया होगा। अच्छा, ये जो टैक्स एग्जेम्पशंस और इनकी हम बात कर रहे हैं कौन से हैं, जैसे capital gain tax, security transaction tax etcetera, है ना। अच्छा, यहाँ पे एक डिबेट चल रही है क्योंकि कोई टैक्स स्लैब तो बदला नहीं है, है ना, सरकार ने सब वैसा ही है। तो न्यू टैक्स रिजीम और ओल्ड टैक्स रिजीम पे क्वेश्चन आना बहुत अच्छी प्रोबेबिलिटी है। तो आप सबको मैं ये रिकमेंड करूँगा कि न्यू टैक्स रिजीम और ओल्ड टैक्स रिजीम जो है उसमें आप एक बार डिफ्रेंशिएशन ज़रूर देख के जाना कि ओल्ड टैक्स रिजीम को कौन लोग अपनाएँगे तो किनका फ़ायदा होगा, न्यू टैक्स रिजीम को कौन लोग अपनाएँगे तो किनका फ़ायदा होगा, ठीक है। थोड़ी सी मैथमेटिकल कैलकुलेशन यहाँ पे आप पढ़ के जाना, मैंने इस चीज़ को बहुत इलेबोरेटली कवर करा हुआ है, आई होप आपने उस वीडियो को ज़रूर देख लिया होगा। चलिए आगे बात करें तो retention of same tax rate, जैसा कि हमने देखा सेम टैक्स रेट्स हैं, है ना, no tax liability for tax payer with income up to seven lakh under new tax regime, corporate taxes बाईस percent for existing domestic company, पंद्रह percent for certain new manufacturing company. यहाँ पे बात की जा रही है पीपल सेंट्रिक इंक्लूसिव डेवलपमेंट की। कैसे होगा पीपल सेंट्रिक? ये बात हम सब जानते हैं कि आज का जो एरा है वो डिजिटल एरा है। हम यूपीआई की बात करते हैं, यूपीआई आज न सिर्फ भारत में, ये वर्ल्ड ओवर एक्सेप्ट कर लिया गया है। हर देश इसको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहा है। हम सब जानते हैं कि किस तरीके से जब भारत ने कोविड पैंडेमिक के टाइम पे कोविन पोर्टल को इनिशिएट किया था तो हर देश ने इससे इंस्पायर होके एक अपना अपना पोर्टल लॉन्च करने की कोशिश की थी, मगर हमारे जितना एफिशिएंट कोई भी नहीं बना पाया था। तो यहाँ पे अगर हम और भी इनिशिएटिव्स को देखें जैसे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, राइट, और टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, मगर अपने आप को कंस्ट्रेन करते हुए हम ये देखना चाहते हैं कि कैसे जो टेक्नोलॉजी है वो एक इंक्लूसिव डेवलपमेंट में हमको सपोर्ट कर रही है। हम सब जानते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन हमारे देश में किस तरीके से किया जा रहा है, be it from the opening of account और I should say zero frill account, जिसका मतलब होता है zero bank balance account through Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana. We have initiated digital public infrastructure जो कि फॉर्मलाइजेशन को लेके आ रहा है हमारी इकोनॉमी में, डिजिटाइजेशन के प्रति। सब्सटेंटिव डेवलपमेंट हर तरीके से हम इंफ्रास्ट्रक्चर पे कर रहे हैं, be it physical, be it digital और बी इट सोशल।
साथ ही हमारा जो टैक्स बेस है वाया जीएसटी वो भी ज़्यादा वाइडन हुआ है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि पहले अगर इतने लोग टैक्स देते थे तो अब इतने लोग टैक्स दे रहे हैं, टैक्स बेस का बढ़ जाना। साथ ही फाइनेंशियल सेक्टर हमारा स्ट्रेंथन हुआ है। It has brought savings, credit and investment back on track. तो यहाँ से हमें एक पूरी साइकिल चलते हुए दिखती है। चलो यहाँ से मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, मुझे बताओ कि बैंक का जो मेजर सोर्स ऑफ इनकम का स्रोत रहता है वो क्या रहता है? मैं फिर से रिपीट करता हूँ, बैंक का मेजर सोर्स ऑफ इनकम क्या रहता है? मतलब जनरल पब्लिक से पैसा, आरबीआई से पैसा या मार्केट से बोरोइंग। देखते हैं कितने लोग चैट सेक्शन में सही जवाब देते हैं। फिर यहाँ पे बात की जा रही है गिफ्ट सिटी आईएफएससी के बारे में। इस गिफ्ट आईएफएससी में हमने बहुत सारी चीज़ें पूरे साल में पढ़ी, भले ही वो गोल्ड के बारे में हो जो हमने इंटरनेशनल बुलियन पे लॉन्च किया, भले ही गिफ्ट सिटी जिसको हम एक फॉरेन टेरिटरी के तौर पे देखते हैं जो गुजरात में है ऑफ कोर्स, इस फॉरेन टेरिटरी में हमारी कंपनीज बहुत आसानी से पैसा ले सकती हैं, कैपिटल। ये एक गेटवे बन चुका है हमारी कंपनीज के लिए कि वो बाहर दूसरे देश में दूसरे देश के लोगों से पैसा जुटा सकती है। आपको शायद ना पता हो, पहले अगर अंबानी जी को यूएस से पैसा लेना होता था तो यूएस के एक्सचेंज में लिस्ट हो, वहाँ के लोगों से पैसा लें और बहुत लंबी प्रोसेस हुआ करती थी। मगर अब उन्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, उन्हें यहीं पे हर चीज़ प्रोवाइड हो जाएगी, be it listing on stock exchange and through that stock exchange वो वहाँ से पैसा ले सकते हैं बाहर के मार्केट से। इसी के साथ जो फाइनेंशियल सर्विसेज हमें बाहर जाके मिलती थी, इनफैक्ट कई ऐसे देश हैं जिन्हें as a financial service centre use किया जाता है। फाइनेंशियल सर्विस सेंटर का मतलब होता है आने वाले टाइम में आपको देखने को मिलेगा कि जो टैक्स डिस्प्यूट्स होते हैं और भी ऐसे बड़े लेवल के जो इश्यूज होते हैं वो हमारे देश में आके सॉल्व होंगे। ठीक है, तो ये चीज़ हमने अचीव करी। इन्फ्लेशन के टारगेट को हम बड़ी खूबसूरती से मैनेज कर रहे हैं, हम बोलें या मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, एक ही बात है। ठीक है, all parts of country becoming active participants in economic growth. और यही तो एक डेमोक्रेसी डिमांड करती है कि हर कोई अपना फुल पोटेंशियल देश की ग्रोथ के लिए लगाए। कनेक्ट करो पॉलिटी से इकोनॉमी को, हर चीज़ कनेक्टेड है। अगर इंडिया और वर्ल्ड की जीडीपी ग्रोथ को देखें तो यहाँ पे साफ तौर पे आप देख सकते हो कि इकोनॉमी इंडिया की ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रही है with respect to developed economy. और ऐसा नहीं है कि इसमें हम कुछ बहुत अलग परफॉर्म कर रहे हैं, मुद्दा ये है क्योंकि हम डेवलपिंग कंट्री हैं, है ना, हमारी भूख ज़्यादा है, वो डेवलप्ड नेशन है, उसकी जब भूख थी तो उसने डेवलपमेंट कर लिया अपना, तो अब ये हमारा एरा है। खैर, इसके बाद दूसरा फोकस एरिया, गरीब कल्याण देश का कल्याण। ये बड़ी ही सिंपल सी बात है, ये बात तो आप जानते हो, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू न सिर्फ सरकार ने मिडिल मैन को ख़त्म किया बल्कि खुद का पैसा भी सेव किया, लगभग इतने लाख करोड़ रुपए। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्या इसका कुछ यूज़ है? हाँ, आप इसको यूज़ कर सकते हो डिजिटाइजेशन का एग्जाम्पल देके कि कैसे डिजिटाइजेशन गुड गवर्नेंस में हेल्प करता है, किस तरीके से वो इफिशिएंटली पूरे गवर्नेंस को एक दिशा देता है और किस तरीके से वो आपकी सेविंग भी करता है, मॉनेटरी सेविंग, ठीक है। इसके बाद 25 crore people moved out of multi dimensional poverty. हम सब जानते हैं मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स क्या होता है, राइट। हम सब जानते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स क्या होता है, तो ये ह्यूमन डेवलपमेंट के पैरामीटर्स हैं, ठीक है। जैसे इकोनॉमिक ग्रोथ के कुछ पैरामीटर्स होते हैं ना, वैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट के भी पैरामीटर्स होते हैं, ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट के पैरामीटर्स हैं। साथ ही स्ट्रीट वेंडर्स को अंडर पीएम स्वनिधि स्कीम हम लोग क्रेडिट असिस्टेंस दे रहे हैं, इतने लाख स्ट्रीट वेंडर्स को अभी तक हम ये दे चुके हैं। यूथ की अगर बात करें तो 1.4 करोड़ यूथ को हम स्किल इंडिया मिशन के थ्रू ट्रेन कर चुके हैं। साथ ही अगर आप इस चीज़ को कनेक्ट करके देखोगे तो हम हमारे यूथ को इजराइल भेज रहे हैं वॉर टॉन एरिया में। ये एक बहुत कंट्रोवर्शियल इशू भी है कि एक तरफ आप ट्रेनिंग दे रहे हो और दूसरी तरफ आप उन्हें ऐसे वॉर टॉन एरियाज में भेज रहे हो। क्या आप इस चीज़ को जस्टिफाई कर सकते हो? अगर मैं एथिक्स का क्वेश्चन भी ये बनाऊं तो इस पर सोचने वाली बात है, ठीक है। अपनी दिमाग को कन्फाइन मत करो कि हम तो सिर्फ ये पढ़ेंगे, इकोनॉमी के लिए ही पढ़ेंगे। हर चीज़ को कनेक्ट करके देखने की कोशिश करो, एक बड़े ब्रॉडर वर्जन से चीज़ों को सोचने की कोशिश करो। Behave like a bureaucrat and you will become one. आगे बढ़ते हुए fostering entrepreneurial aspiration of youth, 43 crore loan sanction किए गए हैं अंडर पीएम मुद्रा योजना। जैसा कि हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी कहते हैं कि हमने सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को जनरेट किया है। हम ये नहीं चाहते कि हर व्यक्ति पढ़े लिखे और नौकरी ढूंढे, वो क्यों नहीं नौकरी देने के लिए पढ़ाई करे, ठीक है।
इसी के साथ आईआईटी कितने बड़े हैं, एम्स कितने बड़े हैं, यूनिवर्सिटीज़ कितनी बड़ी हैं, चौदह से तेईस तक, चौदह से बाईस तक, चौदह से तेईस तक, ये बताया हुआ है। बात करते हैं सेकंड फोकस एरिया की, वेलफेयर ऑफ फार्मर्स, अन्नदाता। आप में से कौन नहीं जानता प्रधानमंत्री अन्नदाता आय योजना के बारे में? आप में से कौन नहीं जानता पीएम किसान के बारे में, जहां पे फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जा रहा है इतने करोड़ फार्मर्स को, राइट। हमने क्रॉप इंश्योरेंस दिया हुआ है अंडर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना चार करोड़ फार्मर्स को। साथ ही एपीएमसी मंडी की अगर हम लोग बात करें तो लगभग इतनी मंडियां ई नाम से हम जोड़ चुके हैं, जहां पे तीन लाख करोड़ का कामकाज हो रहा है। ई नाम नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट नाम है। आप सब जानते हो कि फार्मर एक जगह से बैठ के दूसरी जगह अपना माल बेच सकता है जहां पे उसको मैक्सिमम प्रॉफिट हो। साथ ही वीट और राइस के प्रोक्योरमेंट के प्राइस को भी हमारी सरकार ने लगातार बढ़ाने की कोशिश की है। अगर हम 2022-23 से देखें तो यहाँ पे हम साफ तौर पे ये चीज़ देख सकते हैं। मगर यही एक बहुत बड़ा चैलेंज भी है। अभी इसी के नीचे हम एक चीज़ पढ़ेंगे with respect to oil seed. हमें देखने को मिलेगा कि ऑयल सीड में हम इंपोर्ट डिपेंडेंट कंट्री हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि राइस और वीट और ऐसे मेजर क्रॉप्स पे हमारी सरकार इतना ज़्यादा प्राइस सेट कर देती है एमएसपी में कि हमारे देश के लोग ऑयल सीड्स को उगाना पसंद ही नहीं करते और ऑयल सीड्स पे हम पूरी तरीके से निर्भर हैं। वैसे ही नारी शक्ति पे बात करते हैं। हमारे देश में अगर female labour force participation rate की बात करें तो वो 23.3 से 37% हो चुका है। अगर आपको याद हो तो दो दिन पहले हमने female labour force participation rate पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस किया था। हमने डिस्कस किया था उसमें कि ये जो डाटा कलेक्ट किया जाता है पी एल एफ एस के द्वारा वो गलत है, पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे। वो गलत इसलिए है क्योंकि जो वुमेन का इंटरव्यू होता है उसमें उनसे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसमें ये पता ही नहीं लग सकता कि एक्चुअली में फीमेल का लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या है। उसमें और भी बहुत सारी चीज़ें बताई गई थी, जैसे जेंडर स्पेसिफिक पॉलिसी का कम होना, जैसे जो वुमेन डिस्पैरिटीज़ और वल्नरेबिलिटीज़ को फेस करती हैं उससे हमारी पॉलिसी का कोई नाता नहीं होता, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि वुमेन क्या चैलेंजेस फेस कर रही हैं। उस पर हमने बहुत एलेबोरेट चर्चा की हुई है, मैं चाहूँगा कि आप उस वीडियो को जाके ज़रूर देखें।
फीमेल माइग्रेशन टाइप करोगे तो मिल जाएगा। इसी के साथ अगर मुद्रा योजना की बात करें तो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स भी बनाए हैं इसने थर्टी करोड़। फीमेल का एनरोलमेंट हायर एजुकेशन में 28 परसेंट बढ़ा है पिछले 10 सालों में, मगर ये हाफ ट्रुथ है। अगर आपको लास्ट 10 साल में कंपेयर करना है तो मेल के साथ करो जिनका बहुत ज़्यादा बढ़ा है, इनका तो सिर्फ 28 परसेंट ही बढ़ा है। मतलब कि मेल और फीमेल में जो हायर एजुकेशन एनरोलमेंट को लेके गैप है, क्या वो भी बढ़ी है? जवाब है हाँ। क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं, ये परसेंट कोई नहीं पूछेगा। फिर STEM, science, technology, engineering, mathematics, इसमें 43 परसेंट ऑफ फीमेल एनरोलमेंट हमें देखने को मिला। ठीक है, ये फिगर आपको ध्यान रखना चाहिए। वन करोड़ वुमेन को हम लोग असिस्ट कर रहे हैं और 83 लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप के थ्रू असिस्ट किया जा रहा है टू बिकम लखपति दीदी। क्या है लखपति दीदी, आपसे ये पूछा जाएगा। आपसे पूछा जाएगा कि आप ये जानते हो लखपति दीदी दीनदयाल अंत्य योजना, दीनदयाल अंत्योदय योजना नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन के अंतर्गत चलाया जा रहा है। क्या आप ये बात जानते हो लखपति दीदी में एक लाख रुपए महीना नहीं, एक लाख रुपए पर एनम पैसा इनको कमाने की ट्रेनिंग दी जाएगी कि इतना पैसा कमा पाए। क्या आप ये बात जानते हो कि हमारी सरकार ने अब प्रण लिया है कि दो करोड़ तो हम बना चुके हैं, अब हम तीन करोड़ अगले साल बनाएंगे? ये क्वेश्चन आपसे बिल्कुल पूछा जाएगा। लखपति दीदी नहीं भी पूछा जाए तो आप अपने मेंस के आंसर में इसको कोट कर सकते हो। वुमेन एम्पावरमेंट क्वेश्चन तो आना ही है, कंपलसरी है। इसी के बाद अगर हम थोड़ा सा आगे बढ़ें और सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे बात करें, नेट ज़ीरो का टारगेट भारत ने लिया है बाय 2070, चाइना ने लिया है बाय 2060। नेट ज़ीरो टारगेट को फुलफिल करने के लिए हम बहुत सारे सेक्टर्स में काम कर रहे हैं, जैसे viability gap funding for wind energy. Viability gap funding का मतलब बड़ा ही सिंपल सा होता है, कोई एक एंटिटी है जो 100 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करना चाहती है मगर उसके पास अभी 50 करोड़ ही है, तो ये गैप आ गई। इस प्रोजेक्ट को वायबल बनाने के लिए 50 करोड़ और चाहिए, सरकार आ जाएगी। इसी के साथ कोल गैसिफिकेशन और लिक्विफिकेशन कैपेसिटी को सेटअप करना, ये साइंस और इकोनॉमी दोनों का क्वेश्चन हो सकता है। बड़ी सिंपल सी ये टेक्निक है, हमने इसको पढ़ा है कहाँ, क्लीन कोल टेक्नोलॉजीज में, आपने भी पढ़ा होगा। कोल गैसिफिकेशन का मतलब होता है इसके भी पहले ये समझ लो कि कार्बन डाइऑक्साइड को कितनी तरीके से सेपरेट किया जाता है। बेसिकली इतना समझ लो, आसान भाषा में इस कोल गैसिफिकेशन में सिन गैस या गैस में कन्वर्ट किया जाता है, इसको पूरी तरीके से जलाया नहीं जाता कोल को, और इसे यूज़ किया जाता है यूरिया को बनाने में। अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं कि यूरिया प्रोडक्शन के लिए हमने कोल गैसिफिकेशन का प्लांट बहुत रिसेंट में तालचेर ओडिशा में लगाया है। कार्बन डाइऑक्साइड को सेपरेट किया जा सकता है गैसेस से तीन वेज से, प्री कंबशन जिसे गैसिफिकेशन भी कहते हैं, पोस्ट कंबशन और ऑक्सीफ्यूल कंबशन। प्री कंबशन जहाँ पे केमिकल रिएक्शन कन्वर्ट करती है फ्यूल को into C O two and other gases before combustion, इसे गैसिफिकेशन कहते हैं। आसान भाषा में इस कोल गैसिफिकेशन में कन्वर्ट करना है हमें सिन गैस में, इसे यूज़ किया जाता है यूरिया, यूरिया प्रोडक्शन में। इतनी चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए। फिर phased mandatory blending of C N G, P N G and compressed biogas, ये आपको बताने की तो बिल्कुल ज़रूरत है नहीं, है ना, कि किस तरीके से हम ब्लेंडिंग के थ्रू जो ज़्यादा पॉल्यूटिंग गैसेस को एमिट करते हैं फ्यूल, उसको हम ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। साथ ही बायोमास एग्रीगेशन मशीनरी को हम फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोक्योर करने के लिए दे रहे हैं कि इनको खरीदो और इससे बनाओ। एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव हमें यहाँ देखने को मिला। अच्छा क्यों है? हाउस होल्ड्स को अपॉर्चुनिटी दी है हमारी सरकार ने कि आप अपने रूफ टॉप पे सोलर प्लांट्स लगाओ और आपको 300 unit free electricity per month मिलेगी, ठीक है। बेसिकली यहाँ से बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जो एक एस्पिरेंट को आने चाहिए। हम लोगों ने यहाँ पे ये पढ़ा है कि रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल की जो ग्रिड है उसको जोड़ा जा रहा है। हमने यहाँ पे रिन्यूएबल परचेस ऑब्लिगेशन के बारे में पढ़ा हुआ है, राइट। ये सारे की कॉन्सेप्ट्स इससे जुड़े हुए हैं, तो वो आपको पढ़ के जाना चाहिए। जैसे आपने देखा होगा पिछली बार स्मार्ट मीटरिंग पे क्वेश्चन पूछा था, right. Electricity was one of the very favourite topic of UPSC और वो होना भी चाहिए, है ना। तो लगातार हमसे इलेक्ट्रिसिटी पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ रहा है। फिर यहाँ पे बात की जा रही है ई बसेस की, पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क के लिए उसको हमने अडॉप्ट किया है। ई व्हीकल इकोसिस्टम को जैसे कि हम जानते हैं फेम, फेम का फुल फॉर्म क्या होता है मुझे चैट सेशन में सारे लोग बताना, ठीक है। साथ ही बायो मैन्युफैक्चरिंग और बायो फाउंड्री के लिए एनवायरनमेंट फ्रेंडली अल्टरनेटिव्स को हमने लॉन्च किया है। आप लोग शायद ना जानते हो, but as I have worked in one of the company जो कि बायो फाउंड्री में काम करती थी, बेसिकली फाउंड्रीज में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। जो डेवलप्ड नेशंस होते हैं ना, वो जितना भी फाउंड्री का काम होता था वो हमारे देश में भेज देते थे, ऑफशोर कर देते थे। क्यों? क्योंकि वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली इनिशिएटिव्स को लॉन्च करके बैठे थे और हमारे यहाँ उसको माना नहीं जाता था। मगर अब हम भी उस लेवल पे आ गए कि हम भी एनवायरनमेंट फ्रेंडली अल्टरनेटिव्स को लॉन्च कर रहे हैं, that is bio foundry, ठीक है।
इसके बाद नॉन फॉसिल फ्यूल का परसेंट इंक्रीज बताया है, मतलब कि इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी हमने नॉन फॉसिल फ्यूल से कितनी की है। साफ तौर पे आप देख सकते हो मासिव लेवल पे हमने इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी को इंस्टॉल किया है through non fossil fuel, through non fossil fuel. प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 10 करोड़ से ज़्यादा एलपीजी कनेक्शन हम लोग दे चुके हैं, इतने करोड़ एलईडी बल्ब, इतने लाख ट्यूबलाइट अंडर उजाला, ये आपको पढ़ना चाहिए। इतने crore LED street light. Infrastructure and investment, हम लोगों ने इकोनॉमिक सर्वे में भी इसको डिस्कस किया। हम सब जानते हैं लॉजिस्टिक इफिशिएंसी हमारी बढ़ रही है। लॉजिस्टिक इफिशिएंसी और इसकी कॉस्ट का कम होना, इसका एक कारण जीएसटी भी है। इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण है ई वे बिल। ई वे बिल हम लोगों ने 3 मेजर रेलवे कॉरिडोर प्रोग्राम को इनिशिएट किया अंडर पीएम गति शक्ति। पीएम गति शक्ति सारी मिनिस्ट्रीज को एक साथ लाना मेजर काम, national monetisation pipeline, right, national infrastructure pipeline, ये सारे टॉपिक्स एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो बड़ी बेसिक सी बातें बस पता रखो कि नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन में हम पैसा जुटाएंगे लीज आउट करके सरकारी चीज़ों को, ठीक है, अनयूज्ड असेट, असेट जो है। नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन में हम बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स पे खर्चा करेंगे, पीएम गति शक्ति के थ्रू मिनिस्ट्रीज़ को कोऑर्डिनेट करेंगे, है ना। इस तरीके से हमने इन चीज़ों को पूरा कवर किया है और हमने पढ़ा हुआ है ये। साथ ही फॉरेन इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करना via bilateral investment, treaties to be negotiated. Udan scheme की यहाँ पे बात की हुई है, हम न्यू एयरपोर्ट्स को डेवलप कर रहे हैं, metro rail, Namo Bharat, urban transformation इसके थ्रू हम करेंगे, ठीक है। Capital expenditure as percentage of GDP अगर देखें तो वो ऑफ कोर्स बढ़ेगा, बढ़ेगा ही। अरे जीडीपी बढ़ेगी तो कैपिटल एक्सपेंडिचर क्यों नहीं बढ़ाओगे उसके मुकाबले, है ना, बिल्कुल बढ़ाओगे। साथ ही एफडीआई का अगर इनफ्लो देखें 10 साल में तो वो देखो कितना हुआ है, ठीक है। फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो देखो यार डेवलपिंग नेशन है, है ना, हम हर जगह ही बढ़ेंगे, कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस, ठीक है। देखो कितना आसान सा क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि इनमें से किस फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में हम लोगों ने इम्प्रूवमेंट दिखाई है। कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, हर उसमें दिखाएंगे ही दिखाएंगे, है ना। हाँ, अगर क्वेश्चन ऐसा बने कि arrange the following physical infrastructure जहाँ पे हम सबसे ज़्यादा बढ़े, सबसे ज़्यादा इम्प्रूव किया और डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो माइट बी पॉसिबल आप कंफ्यूज हो जाओ, है ना। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूजन आएगा नेशनल हाईवे और नंबर ऑफ एयरपोर्ट में। एक मिनट के लिए रुको, यहाँ पे आपको मैथ्स भी करना पड़ेगा, थोड़ा सा सोचो कि हमने कहाँ पे ज़्यादा इम्प्रूव किया है, ठीक है। ऑल्दो मैं आपको ये बता दूं कि ये कंपेयर नहीं हो सकते, है ना। ये बात चल रही है नंबर ऑफ एयरपोर्ट की और ये बात चल रही है नेशनल हाईवे बनाने की। मैं तो सिर्फ आपको देखना चाह रहा था कि आपकी जो क्लैरिटी है वो किस तरीके से है, है ना। अब आप इलेक्ट्रीफाइड रेल रूट को कंपेयर थोड़ी कर सकते हो नेशनल हाईवे से। आई होप सो कि आप समझ रहे हो चीज़ को, है ना। मैं आपको संतरे से कंपेयर करने के लिए बोल रहा था एप्पल को, ऐसा यूपीएससी कभी-कभी कर देता है, ठीक है। तो दिमाग ओपन अप रखो, सिर्फ सीधे कैलकुलेशन मत करने लग जाया करो, कोई बोल दे तो प्लस माइनस। चलो, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम हम सब जानते हैं, जॉइंट सेक्रेटरी लेवल के आदमी को ऐसी डिस्ट्रिक्ट में भेजा सबसे पिछड़ी है, है ना। वहाँ पे उस पूरी डिस्ट्रिक्ट को ओवरऑल करने की कोशिश की गई, 112 डिस्ट्रिक्ट को चुना गया था, है ना। उसमें बहुत सारे मासिव लेवल पे काम किए गए, जैसे personal women register for antenatal care within first tier semester, वो इतने बढ़ गए। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत पर लाख पॉपुलेशन में नंबर ऑफ एनरोलमेंट सोचो इतने बढ़ गए। पता है इतने ज़्यादा क्यों बढ़े? क्योंकि एकदम ही पिछड़ा था, कुछ था ही नहीं वहाँ, और जहाँ कुछ जरा सा किया इतना फिगर बढ़ गया, ठीक है। इसके बाद में हेल्थ की अगर बात करें तो यहाँ पे cervical cancer vaccination for girls को एनकरेज किया जाएगा नाइन टू फोर्टीन ईयर्स। सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण टू अभियान जो है, जिसके थ्रू न्यूट्रिएंट डिलीवरी की जाती है, है ना, अर्ली चाइल्डहुड केयर और डेवलपमेंट प्रोवाइड किया जाता है, इसको और बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। साथ ही यहाँ पे आयुष्मान भारत की बात की जा रही है। हम में से कौन नहीं जानता कि इंश्योरेंस स्कीम है, पाँच लाख रुपए प्रोवाइड किए जाते हैं, है ना। अभी तक बारह करोड़ लोग से ज़्यादा इसके अंतर्गत कवर हो चुके हैं। अब आप मुझे बताओगे कि आयुष्मान भारत स्कीम के अंतर्गत एक फैमिली को कवर किया गया और एक फैमिली में कितने लोग हो सकते हैं, ये आप मुझे बताओगे। मगर इस बजट में खबर ये है कि इस आयुष्मान भारत स्कीम को एक्सटेंड किया जा रहा है for all ASHA, anganwadi worker and helper. बड़ी आसान सी बात थी। और आखिरी में budget come from, rupee come from, rupee goes to, ये हम ऑलरेडी पढ़ ही चुके हैं। सबसे मेजर एलोकेशन गया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को, उसके बाद ये आप बाकी की मिनिस्ट्रीज देख सकते हो, ठीक है। मेजर स्कीम्स में कितना पैसा गया है ये आप देख सकते हो, ठीक है। इसमें मुझे पढ़ते पढ़ते एक चीज़ नज़र आई, देखना आपको आती है क्या। सोलर पावर ग्रिड का जो बजट एलोकेशन है लगभग दो गुना, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन लगभग दो गुना, सेमीकंडक्टर लगभग दो गुना। बस। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये चीज़ें अंदाजन पता होनी चाहिए, है ना। सोचो जो renewable form of energy sources हैं, है ना, या clean form of energy sources हैं, सोलर हो गया, ग्रीन हाइड्रोजन हो गया, और सबसे ज़्यादा न्यूज़ में रहने वाली स्कीम बोल लो, इंडस्ट्री बोल लो, उसमें दो गुना बढ़ा है, दो गुना, है ना। तो ये चीज़ आपको मतलब पता होनी चाहिए इन जनरल, फिगर कोई नहीं पूछेगा, मगर दो गुना इस टाइप की चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद ये चीज़ें तो हम पढ़ ही चुके हैं, है ना, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और ये सब। So that's it from my side for this particular analysis. Hope you like this. Chat section में ज़रूर बताना। Will meet you soon with some more interesting lectures on budget. Till then keep shining, have a good day.